Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं gk के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के साथ में। देखिए यहाँ पर आप लोग ना स्पेशल क्लास का भी टाइम नोट कर लीजिए। अनअकैडमी पर मेरी स्पेशल क्लास दोपहर में दो बजे होती है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। और यहाँ पर दोस्तों प्लस Subscription के जितने भी बेनिफिट है, जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन कर लेते हैं और कोड यूज करते हैं STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। प्राइस भी हाइक होने वाले हैं, तो फटाफट से STUDY10 code apply करके आप लोग Subscription ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों गवर्नमेंट एग्जाम स्कॉलरशिप टेस्ट 2022 आपका होने वाला है, जो कि SSC बैंक एग्जाम्स के लिए होगा। 25 सितंबर को ये होने वाला है। इसमें काफ़ी आप गिफ्ट वाउचर जीत सकते हैं, तो इसमें एनरोल कर लेना। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। नोट्स फॉर SSC एग्जाम दोस्तों, अभी अगर आप आइकॉनिक Subscription ज्वाइन करते हैं तो आपको नोट्स की जो है हार्ड कॉपी मिलेगी, जो कि बेस्ट रहने वाला है आप सभी के लिए। और ऑल इंडिया रैंकर्स बैच दोस्तों, एम बैच, इसके अलावा complete batch on general study, ये सभी बाईस सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, तो आप इनको भी दोस्तों एनरोल कर सकते हैं केवल एक ही कोड के साथ में, दैट इज़ STUDY10। इस कोड को आप प्लस या आइकॉनिक दोनों ही Subscription में अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकिरण ओजोन के लिए वायुमंडलीय ऑक्सीजन के रूप रूपांतरण के लिए जिम्मेदार है? तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पैराबैंगनी विकिरण, यानी कि राइट आंसर इज डी। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, पेट्रोलियम और मिट्टी का तेल इसके उदाहरण हैं, तो बताइएगा किसके उदाहरण है दोस्तों ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, मिश्र, मिक्सचर यानी कि मिश्रण के, तो ये आपको याद रखना है। एक मूत्रालय में दुर्गंध किसके कारण होती है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा यूरिक एसिड के लिए, यूरिक एसिड के कारण, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, एस्टर के बीच की अभिक्रिया से बनता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एक एसिड और एक अल्कोहल, यानी कि right answer is option है, ये आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से किस धातु में सबसे कम गलनांक होता है? तो राइट आंसर इज पोटेशियम, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कम से कम विद्युतीय ऋणात्मक है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम, तो ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा।
दोस्तों सांस परीक्षण शराबी चालकों को पुलिस द्वारा इस्तेमाल किए विश्लेषक की रासायनिक आधार पर काम करता है। तो सातवें का राइट आंसर हो जाएगा एसिड बेस रिएक्शन पर दोस्तों ये आधारित होता है। ठीक है, तो राइट आंसर इज बी, आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक है? तो राइट आंसर इज ब्यूटेन। ठीक है, राइट आंसर आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। स्टील में कितना प्रतिशत कार्बन होता है? दोस्तों स्टील में 0.1% से लेकर 1.5% तक कार्बन होता है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन होता है? दोस्तों लिग्नाइट में कार्बन होता है, तो राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। स्टील को कठोर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि की आवश्यकता होती है? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा कार्बन की मात्रा बढ़ाने की आवश्यकता होती है, यानी कि ए राइट आंसर होगा। अगला है, मानव शरीर की सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी जो मांसपेशी है, देखिए स्टेपेडियस हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, यानी कि सेकंड ऑप्शन राइट आंसर होगा, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है? तो एड्रेनालाइन हार्मोन को दोस्तों यहाँ पर आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, मानव शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है? तो मानव शरीर में दोस्तों जो प्रोटीन का पाचन शुरू होता है वो होता है आमाशय। ठीक है, यानी कि थर्ड राइट आंसर हो जाए। जेरोफेलेमिया को रोकने के लिए किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों इसमें विटामिन ए की आवश्यकता होती है, यानी कि ए राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सी तंत्रिका आंखों से कानों तक जुड़ी है? तो राइट आंसर हो जाएगा सेरिबेलम, यानी कि सेकंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जीवाणु के खिलाफ मानव शरीर की रक्षा कौन करता है?
तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों फेगोसाइट्स, यानी कि ऑप्शन आपका सेकंड राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक वृद्ध व्यक्ति जो अखबार नहीं पढ़ पा रहा है से पीड़ित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हाइपरमेट्रोपिया, यानी कि दूरदृष्टि दोष इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। क्वेश्चन आता है कि नवजात शिशु में हृदय की धड़कन प्रति मिनट की औसत दर क्या है? देखिए सेवेंटी टू वन फिफ्टी हो, हो सकती है मतलब पर मिनट, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अ, अगर मैं यहाँ पे न्यू बॉर्न बेबी की बात करूँ दोस्तों, तो न्यू बॉर्न बेबी की तो काफ़ी होती है, मतलब हंड्रेड से अबव ही रहती है और मैक्सिमम डेढ़ सौ तक ही होती है, बट हंड्रेड अबव ही रहती है, ठीक है ना। और जो थ्री से सिक्स मंथ का बच्चा होगा फिर नाइन्टी से वन ट्वेंटी हो जाएगी, सिक्स से ट्वेल्व मंथ की, की एट्टी से वन ट्वेंटी हो जाएगी, वन से टेन की वन सेवेंटी से वन थर्टी हो जाएगी, इस तरीके से ही होता है। तो यहाँ पर मैंने वन फिफ्टी हाईएस्ट वाला लगाया है और सबसे लोवेस्ट जो बच्चे की होगी वो दोस्तों सत्तर तक जा सकती है, ठीक है। और जो एथलीट हो जाएगा, मतलब फिर एक बच्चा मतलब एथलीट हो गया, नॉर्मल होगा, तो उसकी तो फिर नॉर्मल जितनी होगी यानी कि चालीस साठ इसकी रेंज में रहेगी, ठीक है ना। निम्नलिखित का मिलान करें, यहाँ पे मिलान करना है आपको, राइट आंसर बताना है, मतलब आपको बताना है कि कौन से पशु का कितनी गर्भ अवधि होती है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर मेरे हिसाब से आ, बिल्कुल ऑप्शन ए होगा, hundred percent correct answer is option A, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शोध संस्थान लखनऊ में स्थित है? देखिए लखनऊ में है sugar cane breeding research institute, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका कि मानव पाचन तंत्र से जुड़ी ग्रंथियों का नाम बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल लार ग्रंथियां, यकृत और अग्नाशय, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला आता है अनुवांशिकी के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ग्रेगर मेंडल, यानी कि थर्ड ऑप्शन राइट आंसर होगा। कौन सा तत्व इंसुलिन के संश्लेषण में मदद करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जिंक, ठीक है भाई। क्वेश्चन आता है नेक्स्ट आपका कि निम्नलिखित में से किस समूह से संबंधित समुद्री जल के लिए कम से कम अनुकूलन दिखाई देगा या दिखाएगा?
तो दोस्तों एंजियोस्पर्म इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक वंशानुगत रोग है? दोस्तों ये सभी वंशानुगत रोग है, यानी कि all the above right answer हो जाएगा। देखिए, मानव नेत्र के निम्नलिखित जीवित ऊतकों में से किसमें रक्त वाहिकाएं नहीं होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा कॉर्निया, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। मानव शरीर में निम्न, निम्न में से कौन सा अंग एल्बुमिन का उत्पादन करता है? तो यहाँ पर दोस्तों यकृत यानी कि लीवर राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन आता है, मानव पेपिलोमा वायरस निम्नलिखित में से किस बीमारी से संबंधित है? तो सर्वाइकल कैंसर दोस्तों यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल विटामिन नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर ये सभी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट चलते हैं पीडीएफ पे। आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हम्पी के स्मारकों के समूह कहाँ स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पूर्व मध्य कर्नाटक, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, मृदा संरक्षण की विधि जिसमें किसी जल के प्रवाह को धीमा करने के लिए चट्टानों का ढेर लगाया जाता है जो जलमार्ग और मृदा स्थिति को बचाता है, क्या कहलाता है दोस्तों, ये आपको बताना है। दोस्तों ये कहलाता है रॉक डैम, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मूल शंकर, यानी कि D is the right answer. ठीक है भाई, क्वेश्चन आ जाता है आपका नेक्स्ट, दाचीगाम अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका जम्मू और कश्मीर में, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन, प्लासी में हार के बाद सिराजुद्दौला की हत्या कर खालिस्तान को नवाब बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट उत्तर होगा मीर जाफर, यानी कि D is the right answer. ठीक है भाई, क्वेश्चन आता है, सारस क्रेन खालिस्तान का राज्य पक्षी है। तो सारस क्रेन दोस्तों ये उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है, यानी कि यहाँ पर राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। एक साधारण बिल पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच एक गतिरोध है, यह, यह यहाँ के द्वारा हल किया जाएगा।
तो ये हल किया जाएगा दोस्तों जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, संसद का संयुक्त सत्र। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तंबाकू बोर्ड मुख्यालय में स्थित है, तो ये स्थित है गुटूर में, यानी कि फोर्थ राइट आंसर आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन दोस्तों, article 324 of the Indian constitution deal with the, यानी कि आपको बताना है 324 आर्टिकल संविधान का किससे संबंधित है। तो मुख्य चुनाव आयुक्त की शक्तियों और कार्यों से संबंधित है दोस्तों ये, ठीक है। नौवे का जो राइट आंसर होगा वो थर्ड हो जाएगा। गंधार स्कूल ऑफ आर्ट को भी कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ग्रीको और रोमन बौद्ध काल, यानी कि राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। टेलोनाइट कोबाल्ट और का संयोजन है, तो दोस्तों क्रोमियम इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। देश के अनुसंधान को बढ़ावा देने, समन्वय करने और बढ़ावा देने के लिए निम्नलिखित में से किस संस्थान को प्रस्तावित किया गया था? तो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन, राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन आता है कनिष्क किस वंश से संबंधित था? तो ये संबंधित था दोस्तों कुषाण वंश से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है राजघाट खालिस्तान का स्मारक है। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों महात्मा गांधी का, ठीक है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे आपका थर्ड हो जाएगा। देखिए मैं एक बार थोड़ा सा क्विक रिवीजन करा देता हूँ। राजघाट दोस्तों महात्मा गांधी का है और आपका शांतिवन जवाहरलाल नेहरू का है, विजय घाट लाल बहादुर का है, वीर भूमि राजीव गांधी, समता स्थल जगजीवन राम का है और शक्ति स्थल इंदिरा गांधी का है। ये सारे एक बार आप जो मैंने बोले हैं वीडियो को या तो रोक के आप याद कर सकते हैं या फिर इसको दोबारा से देख लेना वीडियो को, सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएगी। किस संशोधन ने राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयक पर अपनी सहमति देना अनिवार्य कर दिया? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ट्वेंटी फोर, यानी कि option A is the right answer. Question आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी चार प्राचीन सभ्यताओं में सबसे बड़ी है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे चारों में अगर सबसे बड़ी सभ्यता की मैं बात करूँ तो सिंधु घाटी सभ्यता राइट आंसर हो जाएगा भाई, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो प्रकाश पादुकोण इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। क्वेश्चन आता है, सतह क्षेत्र की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी झील दोस्तों कैस्पियन सागर हो जाएगा, यानी कि फोर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत के क्षेत्र के भीतर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून सभी के अदालतों के लिए बाध्यकारी है? तो ये आर्टिकल दोस्तों 141 में कहा गया है, तो राइट आंसर यहाँ पे फोर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन है, ब्लैक ब्यूटी के लेखक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा अन्ना सेवेल, यानी कि राइट आंसर इज फोर। क्वेश्चन आ जाता है, सी ई ट्वेंटी एक खालिस्तान है जिसे इसरो द्वारा विकसित किया गया था। दोस्तों उच्च जोर क्रायोजेनिक इंजन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन है, नृत्य केवल मालवा समुदाय की अविवाहित लड़कियों द्वारा किया जाता है, कौन सा नृत्य किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा फूल पत्ती, थर्ड ऑप्शन राइट आंसर होगा। उस क्रिकेटर का नाम बताइए जो आईपीएल प्रारूप में 5000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं। तो राइट आंसर दोस्तों सुरेश रैना हो जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हजार झीलों की भूमि के रूप में जाना जाने वाला देश कौन सा है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा। तो हजार झीलों की भूमि के रूप में किस देश को जाना जाता है दोस्तों? फिनलैंड इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। काफ़ी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। दूसरा क्वेश्चन है, एशिया और भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? एशिया और भारत की सबसे बड़े ताजे पानी की झील दोस्तों कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा दोस्तों, बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने, अगर सी आंसर लगाया वुलर लेक, यानी कि option C is the right answer. तो यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की सबसे बड़ी झील, भारत की सबसे बड़ी झील।
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पेरियार झील इज द राइट आंसर. तो भारत की सबसे बड़ी झील दोस्तों पेरियार झील है, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, अरे वाह बिल्कुल सही आंसर है चिल्का लेक, इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, which is the largest salt water lake in India, तो चिल्का लेक राइट आंसर हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन आता है, श्री हरिकोटा द्वीप में स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों श्री हरिकोटा द्वीप इज लोकेटेड, तो ये लोकेटेड है दोस्तों आंध्र प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी झील, which is the largest lake in the world. तो मेरे प्यारे दोस्तों largest lake in the world कौन सी है? बिल्कुल ट्राई करिए, मैं आपको हर क्वेश्चन में तीन से चार सेकंड दे रहा हूँ इसीलिए कि ताकि आप उस क्वेश्चन को ट्राई कर सकें। इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा दोस्तों कैस्पियन सागर, यानी कि उत्तर ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है? और देखिए दोस्तों अनअकैडमी पर मैं आपको पाँच हज़ार gk gs के क्वेश्चन आंसर कवर करा रहा हूँ एक एक घंटे की क्लास लेके। क्लास का टाइम नोट कर लीजिए। अनअकैडमी पर दोस्तों मेरी क्लास ढाई बजे होती है और एक क्लास रात में ग्यारह बजे। रात के ग्यारह बजे वाली क्लास कोई भी स्टूडेंट मिस मत करिएगा। वैसे मिस आपको ढाई बजे वाली भी नहीं करनी है, बट किसी कारणवश अगर आप ढाई बजे नहीं आते रात के ग्यारह बजे जरूर आइएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्वेश्चन था कि भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा चमो सॉरी चोलामू झील, जो कि सिक्किम में है। ठीक है, चोलामू झील सिक्किम में है, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लेक लेक तसोंगमो कहाँ स्थित है? तो लेक तसोंगमो दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये भी स्थित कहाँ पर है दोस्तों आपका? सिक्किम में है। बहुत ही बढ़िया, right answer is option A. Question आता है, लोकटक झील कहाँ स्थित है दोस्तों? लोकटक झील कहाँ पर स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही, लोकटक झील स्थित है मणिपुर में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे गहरी झील कौन सी है? Deepest lake in the world, मैं पूरे दुनिया में पूछ रहा हूं, तो दुनिया की सबसे गहरी झील दोस्तों कौन सी है? ये आपकी बेकाल झील है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, मानस वन्यजीव अभ्यारण्य किस स्थान पर है? तो Manas wildlife sanctuary is located at, तो ये दोस्तों लोकेटेड है आपका असम में, ठीक है। तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, सुंदरबन नेशनल पार्क स्थित है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये सभी स्टूडेंट को पता होगा कि सुंदरबन नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तो यह भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीवन अभ्यारण्य में स्थित है। तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है इडुक्की में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य में स्थित है। तो ये कहाँ पर स्थित है ये भी आप लोगों को बताना है। बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय खाली स्थान में स्थित है। तो विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय खाली स्थान में स्थित है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर करें दोस्तों, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी का मुख्यालय मॉन्ट्रियल कनाडा में स्थित है दोस्तों, ठीक है। Montreal Canada is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील कौन सी है? तो ये है सांभर झील। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आता है, राम, रामनाथ स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो रामनाथ स्वामी मंदिर दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं, Ramnath Swami temple is located in which state? तो तमिलनाडु इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, यह आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डबोलिम हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो डाबोलिम हवाई अड्डा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल गोवा में स्थित है, ठीक है। डाबोलिम हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? ये गोवा में स्थित है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों आपका एग्जाम में आया था, अब ये नहीं मेरे को पता, बट ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, ठीक है। शायद सीजीएल के प्री में आया था या फिर एनटीपीसी सीबीटी वन में आया था। सौरमंडल के सबसे छोटे चंद्रमा का नाम बताइए। तो सौरमंडल के सबसे छोटे चंद्रमा का नाम दोस्तों क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डिमोस। बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है।
क्वेश्चन है, शुक्र के वातावरण पर कौन सी गैस प्रचुर मात्रा में है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C O two is the right answer. तो यह आप लोगों को याद रखना है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें और रात के 11 बजे दोस्तों जो सेशन होगा प्लीज़ उसको जरूर ज्वाइन करिएगा अनअकैडमी पर। मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है वो सीरीज। रात के 11 बजे दोस्तों gk का नाइट क्विज के नाम से वो होती है, एक भी दिन मिस मत करिए। मेरी प्रोफाइल पे जाके पुरानी वीडियोस को देख लेना, आपको उनमें ही मज़ा आ जाएगा और फिर नई क्लास जो लाइव आएगी वो आप डेफिनेटली पसंद करोगे। बट सबसे पहले आपको एक बार मेरी प्रोफाइल पे विजिट करना पड़ेगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए दोस्तों, इससे पहले जो 25 क्वेश्चन हमने किए हैं वो रिवर से संबंधित क्वेश्चन थे, अभी डैम से संबंधित क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना। और पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बांध कृष्णा नदी पर नहीं है? ध्यान से सुनना, नहीं है पूछा गया है। तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कृष्णा राज सागर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका बी राइट आंसर। देखिए कृष्णा राजा सागर बांध 1932 में कर्नाटक में मैसूर और मांड्या जिले में के लिए कावेरी नदी के पार बनाया गया था। तो ये पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। बांध का नाम मैसूर साम्राज्य के तत्कालीन शासक कृष्णा राज वाडियार फोर्थ के लिए रखा गया था, ये भी आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हमारा आता है कि निम्नलिखित का मिलान कीजिए, यानी कि आपको बांध और नदी का मिलान करना है, कौन सा बांध किस नदी पर है। तो यहाँ पे अगर मैं मिलान की बात करूँ दोस्तों तो हीराकुंड बांध जो है वो आपका महानदी पर हो जाएगा। तो अब ये देखिए पहले ए का फोर्थ किस में है, सब में ए का फोर्थ है, सॉरी इसमें नहीं है, इसको हटा देते हैं। दूसरा आपका आता है थीन बांध, ये रवि पर है। तो अब देखिए तीसरा बी का तीसरा किस में है, तो बी का तीसरा इसमें है, बी का तीसरा इसमें है, इसमें नहीं, ये भी हटा देते हैं। फिर आपका आता है सलाल परियोजना, तो सलाल परियोजना आपकी कहाँ पर है, चेनाब रिवर पर। तो सी का बी कहाँ पर है, सी का टू, यानी कि तो गाइज राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। तो ये आप लोगों को नोट कर लेना है। ठीक है, चलिए उत्तराखंड के टिहरी बांध का निर्माण नदी पर किया गया था, किस नदी पर किया गया था ये बताना है। दोस्तों उत्तराखंड के टिहरी बांध का निर्माण किया गया था भागीरथी नदी पर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर, ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए Tehri dam is the highest dam in India and one of the highest dam in the world, ये पॉइंट भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, श्रीनगर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? श्रीनगर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये आपका स्थित है झेलम नदी के किनारे। तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है? जल्दी से बताइए। तो गाइज इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन सी, यानी कि राजस्थान जो है आपका नर्मदा बेसिन का हिस्सा नहीं है, ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, नर्मदा भारत की सबसे बड़ी पश्चिम में बहने वाली और पांचवी सबसे बड़ी नदी है। यह मध्य प्रदेश में एक बड़े क्षेत्र के अलावा महाराष्ट्र और गुजरात के कुछ क्षेत्र में भी फैली है। तो ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, बाकी आप ये डिटेल की जो पीडीएफ है ना, ये आप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। यह अरब सागर में कैम्बे कैम्बे की खाड़ी में गिरने से पहले यह विंध्य और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच दक्कन ट्रेप से बहती है। ये चीज़ भी आप लोग याद रख सकते हैं। नर्मदा का क्षेत्रफल और जिसे लगभग 87% मध्य प्रदेश में है, ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ट्रांस हिमालय नहीं है? तो इनमें से एक ट्रांस हिमालय दोस्तों कौन सा नहीं है? तो अगर बात करूं मैं सतलुज की, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सतलुज। ठीक है, सतलुज एक ट्रांस हिमालय नहीं है और ट्रांस हिमालय दोस्तों नदियां महान हिमालय से आगे निकल निकलती है, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, ये सारी डिटेल आप बाद में पढ़ सकते हैं पीडीएफ को डाउनलोड करके करके टेलीग्राम से। टेलीग्राम का नाम Saurabh Malik ऑफिशियल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा। उपरोक्त में से कौन सा प्रवाह अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है? तो उपरोक्त में से कौन सी जो प्रवाह है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश से होकर बहती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी और सी हो जाएगा, यानी कि लोहित और सुबनसिरी। तो right answer is option B हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन आता है गुवाहाटी नदी के किनारे स्थित है। गुवाहाटी आपको बताना है किस नदी के किनारे स्थित है, जल्दी से आंसर बताइए। दोस्तों गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर शिलोंग पठार की तलहटी के बीच स्थित है। ठीक है, तो right answer is option Brahmaputra, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन गंगा की एक सहायक नदी नहीं है? दोस्तों यहाँ पे इंद्रावती जो है ये गंगा की एक सहायक नदी नहीं है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों नेक्स्ट है अलेक्जेंडर और राजा झरझरा के बीच हाई डिपेंस की लड़ाई हाई डिस्पेंस नदी के तट पर लड़ी गई थी, जिसे अब इस रूप से जाना जाता है।
तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही उत्तर होने वाला है झेलम नदी के तट पर, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश के साथ कौन सा राज्य वन वसधारा जल विवाद में शामिल है? तो वंशधारा जल विवाद में कौन सा राज्य दोस्तों रिलेटेड है? यहाँ पर एक तो आपका आंध्र प्रदेश इन्होंने बता ही दिया, तो उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा, ठीक है ना। चलिए, तो भारत में उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्य में त्रिकुल्या और गोदावरी के बीच एक महत्वपूर्ण नदी वंशधारा बहती है। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, यह नदी कालाहांडी जिले के थुआमूल रामपुर और उड़ीसा के रायगढ़ जिले के कल्याण सिंहपुर से निकलती है और लगभग दो सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तक चलती है। दोस्तों यहाँ यह आंध्र प्रदेश के कलिंगपट्टनम में बंगाल की खाड़ी में मिलती है। ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन आता है, रामगंगा नदी पर बना रामगंगा बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये स्थित है उत्तराखंड में, तो right answer is option D. Question आता है, मानस नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? तो ये सहायक नदी है दोस्तों ब्रह्मपुत्र की। ठीक है, right answer is option D. Question आता है आपका नेक्स्ट, महादयी नदी किस राज्य में उत्पन्न होती है? तो महादयी नदी किस राज्य में उत्पन्न होती है? ये उत्पन्न होती है दोस्तों कर्नाटक में। तो पश्चिम में बहने वाली महादयी नदी कर्नाटक के बेलगावी जिले के भीमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य से उत्पन्न होती है। ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं। भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? दोस्तों यमुना जो है ये सबसे बड़ी उस सबसे लंबी सहायक नदी है, यानी कि ट्रिब्यू ट्रिब्यूटरी रिवर है। तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी वडोदरा शहर से गुजरती है? तो विश्वामित्र दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Question है, किस नदी तट पर चार मीनार स्थित है? तो किस नदी तट पर चार मीनार स्थित है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर मूसी हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. Question है, सैंडबार बैरियर द्वीप या प्रवाल भित्तियां द्वारा पानी के एक बड़े निकाय आमतौर पर महासागर से संरक्षित उथेल निकाय को कहा जाता है।
तो इसे कहा जाता है लैंगून, यानी कि सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आता है दोस्तों, ग्वांतानामो बे निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों क्यूबा में, यानी कि right answer is option B, ये आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे किस देश में दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा है? सबसे लंबी तटरेखा दोस्तों कनाडा की है, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन है विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी है मैक्सिको की खाड़ी, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों क्वेश्चन आता है आपका, व्यापार के दृष्टिकोण से सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है? तो व्यापार के दृष्टिकोण से सबसे व्यस्त महासागर दोस्तों आपका पड़ता है अटलांटिक ओशियन, यानी कि right answer is option B, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है सुंडा ट्रेंच कहाँ स्थित है? तो सुंडा ट्रेंच दोस्तों आपका इंडियन ओशन में स्थित है, यानी कि C is the right answer. Question आता है डॉल्फिन चैलेंज रिज कहाँ स्थित है? तो Dolphin Challenge Ridge is located in, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अटलांटिक महासागर, यानी कि option A is the right answer. Question है प्रसिद्ध रिंग ऑफ फायर किसमें स्थित है? दोस्तों प्रसिद्ध रिंग ऑफ फायर किसमें स्थित है? तो right answer is Pacific Ocean, यानी कि सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए ये मैंने इससे पहले वीडियो की थी, उसमें 25 क्वेश्चन मैंने रिवर से संबंधित कराए थे, इसमें डैम से संबंधित कराए, तो 50 क्वेश्चन की सीरीज थी हमारी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी यूरोप से संबंधित नहीं है? ध्यान से सुनिएगा, मैं नहीं है पूछ रहा हूँ, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इन चारों में से दोस्तों तीन रिवर जो है वो यूरोप से संबंधित है, बट एक नहीं है। वह कौन सी है दोस्तों? कोलोराडो। देखिए कोलोराडो जो रिवर है ये आपकी यूनाइटेड स्टेट और मैक्सिको से संबंधित है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? Which of the following is not matched correctly. देखिए यहाँ पे दोस्तों जो लिखा है ना ये इंग्लिश में आ, ये गलत लिखे है भाई, ठीक है, ये तो चलो ठीक है, बट इंग्लिश वालों को मत देखिए, हिंदी में देखिए, जो ऑप्शंस हिंदी में लिखे हैं केवल इनको देखिए दोस्तों। तो यहाँ पे अ, अभी मैंने बताया आपको कोलोराडो जो रिवर है ये आपकी यूनाइटेड स्टेट और मैक्सिको से संबंधित है, तो यहाँ पे अ, यही गलत हो जाएगा, यानी कि option D is the right answer, ठीक है। नॉट मैच मैच्ड करेक्टली, ये ध्यान रखिएगा। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है?
तो कौन सी नदी है जो भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जयरे, बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे ए राइट आंसर होने वाला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, यूकोन नदी खालिस्तान में गिरती है। और देखिए दोस्तों, अगर आप मेरी एक घंटे की स्पेशल क्लास अनअकैडमी पर अटेंड करना चाहते हैं तो रात में ग्यारह बजे एक बहुत ही बेहतरीन सेशन होता है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको क्लास के लिंक मिलते रहेंगे। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बे, बेरिंग सागर, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन एशिया की सबसे लंबी नदी है? तो एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which of the following is the longest river of Asia? तो गाइज इस क्वेश्चन का सही उत्तर होने वाला है आ, बिल्कुल सही, यांगजी रिवर दोस्तों एशिया की सबसे लंबी रिवर हो जाएगी और ये चाइना की भी सबसे लंबी रिवर है, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, जो चाइना की सबसे लंबी रिवर है वही एशिया की सबसे लंबी रिवर है, ये चीज़ आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी नदी नदियों द्वारा तय की गई दूरी के संदर्भ में उनका सही अवरोही क्रम बताना है आपको। ठीक है, तो ये बताइए डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया यांगजी नदी सबसे लंबी है, तो आप वही ऑप्शन उठाइए जिसमें यांगजी नदी आ जाएगी। तो दो ऑप्शन नीचे वाले तो कट जाते हैं, ऊपर के दो बचे। ठीक है, इसमें आपका यांगजी नदी ठीक है सबसे बड़ी हो जाएगी, फिर पीली नदी ये भी ठीक है, दोनों में इक्वल हो गया। फिर मेकोंग नदी और लीन, देखिए लीन नहीं होगी, ये हो जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको इस आंसर को करना था भाई। ठीक है, आजकल ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आने लग गए हैं। निम्नलिखित में से कौन उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है दोस्तों? उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही है मिसोरी मिसिसिपी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। ठीक है ना, चलिए अगला क्वेश्चन, अमेजोन नदी को के सॉरी बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अमेजोन नदी के बारे में इनमें से कौन सा सही नहीं है? देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है यह एंडीज पर्वत से निकली है, तो बिल्कुल गलत लिखा है। यह नील के बाद विश्व विश्व की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, गलत है। मदिरा अमेजन की सबसे बड़ी सहायक नदी है, यह भी गलत है, यानी कि उपरोक्त सभी गलत है दोस्तों, ये सारे ही गलत लिखे हैं यहाँ पे। तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। ब्रह्मपुत्र नदी में नहीं बहती, ठीक है, आप लोगों को बताना है ब्रह्मपुत्र नदी में नहीं बहती, river Brahmaputra does not flow into तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र नदी भूटान में को नहीं बहती है, तो right answer is option B, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नील नदी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो नील नदी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए दोस्तों। हाँ बिल्कुल सही आप लोगों ने टिक किया है। अगर ये किया है it flows into the Red Sea, तो ऐसा नहीं है, यह लाल सागर में बहती है, ये गलत है। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सीन नदी स्थित है, तो ये नदी स्थित है दोस्तों कहाँ पर? फ्रांस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है आपका, न्यूयॉर्क शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? न्यूयॉर्क शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? What is the right answer of this question? दोस्तों न्यूयॉर्क शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? तो हडसन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यह आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? Which of the following pair is correct? तो कौन सा जोड़ा सही है? टाइग्रिस बगदाद बिल्कुल सही है, तो ये जोड़ा आपका सही है, तो right answer is option A. Question आता है, मूल से डेल्टा तक ब्रह्मपुत्र पार कर, करता है कितने देशों को? ये आप लोगों को बताना है किस किस देश को। From origin to the delta the Brahmaputra travels, कहाँ कहाँ को निकलते दोस्तों? चाइना, ठीक है, भारत और बांग्लादेश। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट, राइट आंसर होने वाला है दोस्तों, ठीक है ना। क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र बंगाल की खाड़ी में गिरते ही क्या नाम लेती है? ब्रह्मपुत्र बंगाल की खाड़ी में गिरते ही क्या नाम लेती है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह, जम्मू, जम्मू नहीं जमुना, ठीक है, जम्मू, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने, ठीक है ना, जमुना राइट आंसर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र बंगाल की खाड़ी में गिरते ही क्या नाम लेती है? तो जमुना इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन है, प्रसिद्ध अमेरिकी नदी मिसिसिपी खाड़ी में गिर बहती है जिसे के रूप में आ, जाना जाता है, तो राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल दोस्तों मैक्सिको की खाड़ी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मैक्सिको की खाड़ी इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर इरावदी नदी के तट पर स्थित है? तो निम्नलिखित में से कौन सा शहर इरावदी नदी के तट पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यांगून, ठीक है, Yangon is the right answer, यह आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है, पेरिस नदी पर स्थित है,
तो Paris is situated on the river Seine नदी पर दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से कौन सी नदी सबसे लंबी है? कौन सी नदी सबसे लंबी है? तो guys which one among the following rivers is the longest? तो अमेजन जो है दोस्तों वो सबसे लंबी नदी है, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से किस भारतीय नदी का स्रोत तिब्बत में नहीं है? ध्यान से सुनिएगा, तिब्बत में नहीं है। तो राइट आंसर हो जाएगा गंगा नदी का स्रोत दोस्तों तिब्बत में नहीं है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है नील नदी लगभग की लंबाई कितनी है जो दुनिया में सबसे लंबी है दोस्तों? तो नील नदी की लंबाई आपसे पूछ ली गई है, तो नील नदी की लंबाई जो लगभग है 6690 किलोमीटर। तो राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी नदी संयुक्त राज्य अमेरिका में ग्रांड कैनियन से होकर गुजरती है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोलोराडो, बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है ऑस्ट्रिया, सर्बिया और हंगरी की राजधानी किसके तट पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों डेन्यूब नदी के तट पर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। क्वेश्चन आता है कि असवान बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो असवान बांध दोस्तों ये किस नदी के पर स्थित है? ये स्थित है नील नदी पर। तो right answer is option C. ठीक है, क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से किस नदी पर कोई पुल नहीं है? तो देखिए दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्वेश्चन। अमेजन रिवर पर दोस्तों कोई भी पुल नहीं है और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ये वाली वीडियो कंटिन्यू रहेगी, 26 से क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूँ। अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आप इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कल की वीडियो भी देखिएगा और ये इस सीरीज की सभी वीडियो देखते रहिए, क्योंकि मैं इस सीरीज में आपको टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चंस कवर करा रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और जो रिपीट होते रहते हैं। तो वीडियो को आप पूरा एंड तक देख लिया करें और लाइक करना मत भूला करें। चलिए, और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो Special Classes हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है,
और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.